Hello everyone, good afternoon. I hope you all are doing very well. कल हमने Geography स्टार्ट किया था जिसमें फर्स्ट चैप्टर हम लोगों ने डिस्कस किया सोलार सिस्टम के बारे में। आई होप आप लोगों ने अच्छे से उसे रिवाइज़ किया है, नोट मेकिंग भी किया है। और मैंने कहा था कि इसका जो एम सी क्यूज़ है, मतलब चैप्टर के लास्ट में, उससे आप लोगों को सॉल्व करना है, तो try to solve it. And, uh, कुछ फिल इन द ब्लैंक्स भी है। ये चैप्टर काफ़ी इजी था और इसमें कोई डाउट्स नहीं होने चाहिए, बट फिर भी अगर कोई डाउट्स है तो you can, uh, write it in comment box so that I can resolve it. Uh, तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कल का एम सी क्यूज़ और फिल इन द ब्लैंक्स, फिर हम लोग आज का एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Uh, सो, uh, रेडी, जस्ट वेट। हाँ, तो फर्स्ट क्वेश्चन है, the planet known as the Earth's twin is. कल मैंने, हम लोगों ने पढ़ा था अर्थ्स के अर्थ्स का ट्विन मतलब कौन सा प्लैनेट है जो बिल्कुल अर्थ जैसा दिखता है, तो वो इसका आंसर क्या होगा? जुपिटर नहीं होगा, सैटर्न नहीं होगा, it will be Venus. Why? Because the size of the Venus is almost similar to Earth, और जो, अ, साइज बिल्कुल सिमिलर है, जस्ट अर्थ के बगल में भी है, इसीलिए हम लोग वीनस को अर्थ्स का ट्विन बोल, अर्थ प्लैनेट का ट्विन बोलते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है, which is the third nearest planet to the sun. तो ये आप लोगों को सीरियली वाइज याद होगा। सन के बाद सबसे पहले मर्क्यूरी होता है, मर्क्यूरी, एंड देन मर्क्यूरी के बाद कौन सा होता है फ्रेंड्स? वीनस, एंड वीनस के बाद Earth, which is our home planet. So इसका आंसर क्या होगा? अर्थ। नेक्स्ट है question number C, all the planets move around the sun in a, आप लोग बताइए प्लैनेट जो है सन के चारों तरफ रेक्टेंगुलर पाथ में तो नहीं मूव करता है। आ, ये क्या है? इलोंगेटेड पाथ नहीं, ये भी नहीं होगा। आंसर क्या होगा? Circular path. Is it clear to everyone? And the last question is the pole star indicates the direction to the pole star कहाँ होता है? तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, मतलब ये जो अर्थ है यहाँ पे होता है पोल स्टार। तो ऑब्वियसली पोल स्टार जो है वो कौन सा डायरेक्शन इंडिकेट करेगा? तो it will be north. Clear? Next आते हैं फिल इन, सॉरी एक और है, asteroids are found between the orbits of, बताइए एस्टेरॉइड जो है वो कहाँ पाया जाता है, किस किस मतलब कौन से प्लैनेट्स के ऑर्बिट्स के बीच में? तो it will be Mars and the Jupiter. ठीक है, नेक्स्ट अब आते हैं फिल इन द ब्लैंक्स में। A group of fill in the blanks, a group of dash forming various patterns is called. तो क्या होगा बताइए? अ ग्रुप ऑफ स्टार्स होगा यहाँ पे। A group of stars forming various pattern is called. अब ढेर सारे स्टार एक, एक जो वेरियस पैटर्न बनाते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? कल ही हम लोगों ने पढ़ा है, कॉन्स्टेलेशन। क्लियर?
ये काफ़ी इजी है। नेक्स्ट है huge system of stars is called. एक स्टार का ह्यूज सिस्टम क्या कहलाता है? तो it, it will be galaxy. Clear? Next है dash is the closest celestial body to the earth. तो अर्थ के सबसे नज़दीक कौन सा सेलेस्टियल बॉडी है? तो it will be moon. Clear? Next है dash is the third nearest planet to the sun. ये भी एमसीक्यू में भी था। कौन सा प्लैनेट थर्ड नियरेस्ट है? तो it will be earth. Clear? Next है planets do do not have their own what. Planets के पास अपना क्या नहीं होता है? तो it will be light and heat. Light और हीट कहाँ से मिलता है? तो वो स्टार से मिलता है प्लैनेट्स को, उसके पास अपना लाइट और हीट नहीं होता है। Is it clear? तो ये काफ़ी इजी था। अगर चैप्टर्स आप लोगों ने ध्यान से पढ़ा, इसे ध्यान से देखा है, रिवाइज किया है, तो you will be able to. ये class 6 के स्टैंडर्ड से काफ़ी इजी लग रहा होगा आप लोगों को, बट हाँ ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। ठीक है, अ, तो ये चैप्टर जो है चैप्टर नंबर 1 ये फिनिश हो जाता है। हम लोग अब नेक्स्ट चैप्टर में आज आ रहे हैं जो कि, अ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, latitudes एंड longitudes. हम Geography तो सबको ही पढ़ लेते हैं, आगे हम लोग एडवांस में ही पढ़ लेते हैं, लेकिन फिर भी आप लोग देखिएगा कि latitudes longitudes के कॉन्सेप्ट में बहुत लोगों को काफ़ी दिक्कतें होती हैं। सब लोग कहते हैं कि क्या है, समझ नहीं पाते हैं इसका न्यूमेरिकल, बहुत बार क्वेश्चन थोड़ा न्यूमेरिकल भी आ जाता है एग्जाम में, तो बहुतों को इसमें डाउट्स होते हैं। तो प्लीज़, uh, इट्स माई रिक्वेस्ट कि ध्यान से इस चैप्टर को देखिए, because I will solve all your doubts here. And, uh, इस चैप्टर के बाद इससे रिलेटेड कोई डाउट्स नहीं रह जाएगा। और इसमें मतलब class 6 में इतना बेसिक से बताया गया है कि आप आगे भी सारे चैप्टर्स को जब स्टडी करोगे, लाइक सेवेंथ स्टैंडर्ड का 8 9 10 11 12 या फिर आगे एडवांस Geography में जाएँगे, तो बेसिक यही है। So, uh, are you ready? Okay, uh, let's start. Uh, यहाँ पे एक, uh, ये ड्राइंग, uh, दिख रहा है आप लोगों को, ग्लोब है ये। uh, तो ग्लोब है क्या? तो ग्लोब एक मॉडल है अर्थ का। मतलब यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे कि ये जो ग्लोब है थोड़ा टिल्टेड दिख रहा है, मतलब थोड़ा टेट, मतलब ये है, ये नॉर्दर्न पोल जो है वो यहाँ पे है और सदर्न पोल जो है यहाँ पे है। तो इट इज़ टिल्टेड, मतलब ये, ये एक्सिस होता है। एक्चुअल में जो प्लैनेट्स हैं, मतलब अर्थ है, वो थोड़ा टिल्टेड है अपने प्लेस से। अ, तो इसको नॉर्थ पोल बोलेंगे, इसको साउथ पोल। ये जो है ये नहीं है, बहुत लोग नॉर्थ इसको बोलते हैं, साउथ इसको नहीं, ये अपने पोजीशन से थोड़ा टिल्टेड है, याद रखना है। तो हाँ, एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि क्या रियल में ऐसे एक्सिस लगे होते हैं अर्थ के? तो नहीं, ये इमेजिनरी लाइन है, ये एक्सिस जो है वो इमेजिनरी है, रियल में ऐसा नहीं होता है। ठीक है, अ, तो यहाँ पे देखते हैं क्या है। In the previous chapter you have read that our planet Earth is not a sphere. Obviously हम लोगों ने क्या पढ़ा कि जो अर्थ है वो स्फेयर नहीं है। It is slightly flattened at the north and south pole. मतलब नॉर्थ और साउथ पोल पे थोड़ा फ्लैट है और मिडिल में थोड़ा बल्ज है। एक्चुअल में इस शेप को क्या बोलते हैं? You would have read it in previous chapter, so आपको आंसर करना चाहिए। इस शेप को क्या बोलते हैं? इस शेप को बोलते हैं जियोइड। जियोइड मतलब अर्थ का एक अलग ही शेप है। क्लियर? ओके। आ, तो आ, कह रहा है कि globe is a true model miniature form of the earth. Globe actual में एक क्या है, अर्थ का ट्रू मॉडल है, मतलब मिनिएचर फॉर्म, मतलब छोटा साइज में अगर अर्थ को आपको देखना है तो वो क्या है, ग्लोब है। ठीक। अब कह रहा है globes may be of varying size and type, big ones which can not be carried easily, small packet globes and globe like balloons which can be inflated and are handy and carried with easy. आप लोग जब, अ, स्टेशनरी के शॉप में जाओगे तो देखोगे कि ग्लोब्स बहुत साइज में अवेलेबल है। पॉकेट में रखने वाला भी ग्लोब है, टेबल पे भी रख सकते हैं बड़ा सा ग्लोब। स्कूल में आप देखोगे, देखिएगा कि एक बड़ा सा ग्लोब होता ही है। तो ये हर एक साइज में अवेलेबल होता है। आगे कह रहा है कि the globe is not, uh, sorry एक मिनट, कह रहा है कि जो ग्लोब का जो ये है, the globe is not fixed, it can be rotated the same way as a top spin और a potter's wheel is rotated. Globe fix नहीं होता है, ये रोटेट होता रहता है। आप लोग के, आप लोगों के घर में ग्लोब है? अगर आप लोगों ने घर में ग्लोब रखा है, अगर नहीं है तो ये वैसा बहुत कॉस्टली तो होता नहीं है, जस्ट गो एंड बाय, ताकि आप लोग इजीली समझ पाएंगे। ये जो ग्लोब है ना, ये ऐसे मूव होता है, इसको आप कैसे भी मूव करवाओगे ना, ये ऐसे मूव होता है अपने एक्सिस पे। तो वही चीज़ यहाँ कह, यहाँ बोला जा रहा है, globes may be of, uh, sorry, globe is not fixed, it can be rotated the same way as a top spin और potter's wheel is rotated. On the globe countries, continents and oceans are shown in their correct size. ठीक है, यहाँ पे आप ग्लोब में देखो, ये ग्रीन पार्ट क्या है, कॉन्टिनेंट्स है, ये ब्लू पार्ट क्या है, ओशियंस है। तो ये दिखाए जाते हैं अपने ये पे, अपने पोजीशंस पे।
आगे कह रहा है it is difficult to describe the location of a point on a sphere like the earth. Now the question arises as to how to locate a place on it. तो ये जो ग्लोब है थोड़ा सर्कुलर टाइप है, स्फेरिकल है, I mean not circular, spherical है, थोड़ा स्फेरिकल भी नहीं कह सकते। तो अगर मान लीजिए कि ग्लोब पे कोई पर्टिकुलर पॉइंट के बारे में बताना है कि इसका एड्रेस क्या है, तो वो कैसे बताएँगे, और बहुत ही काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है बताना। तो we need certain points of reference, कुछ तो रेफरेंस चाहिए ताकि हम लोग लोकेशन फाइंड आउट कर सकें। तो यहाँ से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। बोला you will notice that a needle is fix through the globe in a tilted manner. आप लोगों ने अभी देखा ये ग्लोब है और एक निडल जो है वो इस तरह से फिक्स्ड है। सॉरी, ये कह रहा है कि मान लीजिए कि ये ग्लोब है और निडल इस तरह से फिक्स है। Clear? In tilted manner which is called it axis. और इसी निडल को क्या बोलते हैं? एक्सिस बोलते हैं। Two points on the globe through which the needle passes are two poles. अब ये दो पॉइंट जहाँ से निडल पास हो रहा है, इस वाले पॉइंट को बोलते हैं नॉर्थ और इस वाले पॉइंट को क्या बोलते हैं? साउथ बोलते हैं। Clear? The globe can be moved around this needle from west to east. अब देखिए ये वाला जो पार्ट है वो ईस्ट हो गया एंड दिस इज वेस्ट। बोला इसको हम लोग रोटेट भी कर सकते हैं वेस्ट से ईस्ट की तरफ, मतलब इस तरह से हम लोग राउंड घुमाएँगे और ऐसे ऐसे इसको घुमा सकते हैं। Clear? The globe can be moved on this needle from west to east just as earth moves. Earth भी, अर्थ का मूवमेंट जो है ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आता है। कैसे होता है? वेस्ट टू ईस्ट और east to west, it will be west to east. एकदम याद रखना है आप लोग को, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। But remember there is a major difference, the real earth has no such needle. ये याद रखना है, रियल में ऐसा कोई निडल नहीं होता, ये बस आप लोगों को समझाने के लिए बताया गया। It moves around it axis, ये अपने एक्सिस पे ही घूमता है जो कि एक इमेजिनरी लाइन है एक्चुअल में। क्लियर? अब देखिए कह रहा है another imaginary line running on the globe divides into two equal parts. पहले हम लोग देख लेते हैं फिर आगे देखेंगे। Suppose this is earth, sorry फिर से हम लोग ड्रॉ करते हैं। Suppose this is earth, clear? ये नॉर्थ पोल है, दिस इज साउथ पोल। बोल रहा है कि एक इमेजिनरी लाइन होता है ऐसे, इसको कहते हैं क्या? ये अर्थ को कंप्लीटली दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है, आप देख रहे हो, कंप्लीटली दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है। तो इस लाइन को कहते हैं इक्वेटर और हिंदी में क्या बोलते हैं? विषुवत रेखा।
और ये इक्वेटर जो है वो भी इमेजिनरी लाइन है, ये बस समझने के लिए बताया गया। तो इक्वेटर से अगर आप ऊपर की ओर जाइएगा नॉर्थ की तरफ, तो ये जो पर्टिकुलर हाफ है, this half is known as northern hemisphere, and this half, ये जो नीचे वाला हाफ है साउथ वाला, इसको बोलते हैं सदर्न हेमिस्फेयर। क्लियर है? ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, this hemisphere is southern hemisphere and this hemisphere is northern hemisphere. Clear? आगे देखिए, कह रहा है they are both equal halves, और हाँ दोनों हाफ जो है वो इक्वल है, ऐसा नहीं कि, अ, साइज में कोई प्रॉब्लम है, मतलब कोई ज़्यादा बड़ा ऐसा कुछ नहीं है, दोनों हाफ जो इक्वल है। Therefore, the equator is an imaginary circular line and is a very important reference point to locate places on the earth. तो आप लोग कह सकते हैं यहाँ पे कि इक्वेटर जो है, ये जो इक्वेटर है ये क्या है, इससे मतलब कि पोजीशन को लोकेट करना काफ़ी इजी हो जाता है, क्योंकि ये अर्थ को डिवाइड करता है दो इक्वल हाफ में। क्लियर? अब कह रहा है कि all parallel circles from the equator up to the poles. अब देखिए ये इक्वेटर हो गया एक सर्कल, सर्कुलर पार्ट। अब और इसके ऊपर लोग बढ़ते जाएँ तो ढेर सारे सर्कल्स में अर्थ को पोल्स तक हम लोग, उसी तरह से नीचे भी, ये मान लीजिए कि अर्थ है, ये इक्वेटर है, और ये इक्वेटर एक सर्कल हो गया पूरा जो कि सर्कल को डिवाइड करता है। वेट, अर्थ है, इक्वेटर है, और ऐसा ही हम लोग ऊपर की तरफ चलते जाएँ तो भी ढेर सारा लाइन हो सकता है, नीचे साउथ की तरफ जाएँ तो भी ढेर सारा लाइन है। तो ये जितना भी आप पैरेलल्स देख रहे हो, ये जो ई है ये, ठीक है, इक्वेटर, तो ये जितना भी आप लाइंस देख रहे हो जो कि पैरेलल है बिल्कुल, तो इसको क्या बोलते हैं, पैरेलल्स ऑफ latitude बोलते हैं इसको, ठीक है, इसको याद रखना है ये। और ये इक्वेटर के नॉर्थ की साइड से जो जा रहा है तो ये नॉर्दर्न पैरेलल्स ऑफ latitude है, और साउथ की तरफ जो भी latitudes है उसको बोलते हैं southern parallel of latitude. Clear? अब देखते हैं ये जो इक्वेटर है इसको हम लोग ये डिग्री में, सबसे पहले तो इसको मेजर करते हैं डिग्री में, जितना भी लाइन देख रहे हैं आप पैरेलल्स, ये सबको डिग्री में मेजर किया जाता है। तो इक्वेटर जो है वो जीरो डिग्री है। क्लियर? अब इक्वेटर से अगर ऊपर की तरफ पोल की तरफ बढ़ते हैं हम लोग तो ये, ये क्या हो गया, मान लीजिए कि एक सर्कल है, ठीक है, ये एक लाइन है, यहाँ से एक 90 डिग्री हम लोग एक लाइन ड्रॉ कर दिए, तो ये पोल के पास यानी कि यहाँ पे जो पैरेलल्स है वो कितना हो गया, 90 degree. In the same way south में भी, ये साउथ जो है यहाँ पे भी ये कितना हो गया, ये 1/4, ये हो गया 90 डिग्री। क्लियर?
ये अर्थ है, दिस इज इक्वेटर जो कि ज़ीरो डिग्री है, ये नॉर्दर्न पोल है, ये ये जो वन फोर्थ हाफ है ये नाइन्टी डिग्री है, और ये जो वन फोर्थ है दिस इज ऑल्सो नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो यानी कि इक्वेटर से लेकर के नॉर्दर्न पोल तक टोटल ज़ीरो डिग्री से लेकर के नाइन्टी डिग्री तक है। मतलब ये वन डिग्री भी कहीं होगा, कहीं टू डिग्री भी होगा, कहीं थ्री डिग्री भी होगा, टेन, फिफ्टीन, सिक्सटीन जो भी है, twenty, thirty five, sixty six, ninety nine, sorry not ninety nine, ninety nine तो ज़्यादा हो गया, एटी नाइन। तो ये सारा डिग्री जो है यहाँ पे, मतलब ढेर सारा लाइन हम लोग खींच दें और सारा एक, सबका एक मेजरमेंट है। In the same way south में भी उसी तरीके से है। Clear? Latitudes are measured in degree, इसको याद रखना है, इसको डिग्री में मेजर करते हैं। अगर क्वेश्चन पूछता है कि latitudes को किसे मेजर करते हैं, metre, kilometre, degree, centimetre, answer क्या होगा? It will be degree. The equator represents the zero degree latitude, ये अभी जस्ट मैंने बताया। Since the distance from the equator to either of the pole is one fourth of a circle, सब बता चुके हैं हम कि पोल तक क्या होता है, नाइन्टी डिग्री। क्लियर? क्यों नाइन्टी डिग्री होता है? क्योंकि ये पूरा जो अर्थ है ये, अ, मान लीजिए कि एक पूरा राउंड ये घूमता है तो ये थ्री सिक्सटी डिग्री रिप्रेजेंट करता है, और ये वन फोर्थ जो है थ्री सिक्सटी डिग्री का कितना होगा, नाइन्टी डिग्री, ठीक। और उसी तरीके से साउथ में भी है। अब कह रहा है कि as such all parallels north of the equator are called, हाँ नॉर्थ की तरफ जितना भी हो गया वो कहलाएगा नॉर्थ latitude, और साउथ की तरफ सारा साउथ latitude कहलाता है। The value of each latitude is therefore followed by either the word north और साउथ। तो ये हम लोग अगर मान लीजिए किसी भी पोजीशन का, मतलब किसी भी पॉइंट का अगर लोकेशन बताना है तो हम लोग को नॉर्थ और साउथ से उसको ज़रूर इंडिकेट करना है कि कौन सा पोजीशन नॉर्थ में है, कौन सा पोजीशन साउथ में है। यहाँ पे देखिए कह रहा है for example both Chandrapur in Maharashtra, मतलब कि चंद्रपुर इन महाराष्ट्र जो इंडिया में आता है, and Belo Horizonte in Brazil जो कि साउथ अमेरिका में है, are located on parallels of about twenty degree latitude. ये ट्वेंटी डिग्री latitude पे क्या है, लोकेटेड है ये दोनों जगह, मतलब चंद्रपुर इन महाराष्ट्र और जो बेलो होरिजोंटे है ब्राजील में, दोनों का दोनों जो है वो ट्वेंटी डिग्री latitude पे है। बट लेकिन ये जो चंद्रपुरा जो है ये ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ में है और ये जो बेलो है ये ट्वेंटी डिग्री साउथ में है। तो मान लीजिए कि आप महाराष्ट्र का भी ट्वेंटी डिग्री लिखते हो चंद्रपुरा का, और बेलो का भी आप अगर ट्वेंटी डिग्री लिख देते हो तो क्या कोई भी सोचेगा कि एक, एक ही प्लेस पे दोनों है, बट ये पॉसिबल तो नहीं है, एक जो है वो ब्राज़ील में है और एक जो इंडिया में है। तो हम लोगों को ये रिप्रेजेंट करना ज़रूरी है कि वो नॉर्थ में है कि साउथ में है, ठीक है। अब आगे देखते हैं।
We therefore say that Chandrapura is situated at 20 degree north latitude and Belo Horizonte is situated at 20 degree south latitude. Clear? We see in figure 2.2. Figure 2.2 में आप लोग देख सकते हैं ये चीज। यहाँ पे देखिए नॉर्थ के साइड वाला सारा में नॉर्थ लिखा हुआ है। एक मिनट, नॉर्थ साइड वाला में सब में आप देखिए नॉर्थ लिखा हुआ है और साउथ वाले में सब में क्या लिखा हुआ है, आ, साउथ। क्लियर? अब कह रहा है इंपॉर्टेंट पैरेलल्स ऑफ latitude. अब कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पैरेलल्स देख लेते हैं latitude का। तो मैं आप लोगों को यहाँ पे देखिए, इसको ये जो लाइन है मतलब जीरो डिग्री latitude का नाम क्या है, इक्वेटर, याद रखना है। अब जीरो डिग्री से अगर आप twenty three and half degree north ऊपर की तरफ जाओगे तो इस इमेजिनरी लाइन को क्या कहते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, यहाँ पे लिखा हुआ है। और इन द सेम वे अगर आप twenty three half degree, twenty three half degree south की तरफ जाते हो तो इसको कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। क्लियर? अब देखिए सन जो है वो ये, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से लेकर के ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न तक मूव करता रहता है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर जोन में सनलाइट सबसे ज़्यादा होता है, इसीलिए इसको कहते हैं टॉरिड जोन। क्लियर? अब अगर हम लोग जीरो डिग्री से sixty six and half degree ऊपर जाएं नॉर्थ की तरफ, तो ये जो है एक अलग लाइन है, आर्कटिक सर्कल बोलते हैं इसको, आर्कटिक सर्कल। और अगर वही sixty six and half degree south की तरफ आएंगे तो इसको क्या बोलते हैं, अंटार्कटिक सर्कल, ठीक है। और यहाँ पे चूंकि सन जो है वो यहाँ से लेकर के यहाँ तक घूमता रहता है, तो यहाँ पे इसका रेज बिल्कुल सीधा नहीं पड़ता है। इस पर्टिकुलर रीजन में रे हमेशा सीधा होता है, ठीक है, इसलिए टॉरिड जोन बोलते हैं। यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होता है इस रीजन का। लेकिन यहाँ पे चूंकि रेज जो है वो सीधा नहीं पहुंचता है तो टेम्परेचर भी कम होता है, इसलिए इसको बोलते हैं टेम्परेट जोन। ये नॉर्थ में है इसलिए नॉर्थ टेम्परेट जोन, जो साउथ में है इसको क्या बोलेंगे, साउथ टेम्परेट जोन। अब 66 डिग्री नॉर्थ से लेकर के यहाँ पे नॉर्थ पोल क्या हो गया, 90 डिग्री नॉर्थ। 90 डिग्री नॉर्थ तक अगर आप जाते हो, 90 डिग्री नॉर्थ तक अगर आप जाते हो तो ये कहलाएगा फ्रिजिड जोन, मतलब ये नॉर्थ पोल, बिल्कुल ये बर्फ जमा रहता है सालों भर। इसी तरह से साउथ में भी है फ्रिजिड जोन।
सिक्सटी सिक्स मतलब अंटार्कटिक सर्कल से लेकर के साउथ पोल तक ये क्या होगा? फ्रिजिड जोन। क्लियर? यहाँ पे वही सारे सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हुई है। तो याद क्या रखना है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कितने डिग्री latitude पे है, तो 23 and half degree latitude. Tropic of Capricorn कितने डिग्री पे है, तो 23 एंड हाफ डिग्री latitude पे है, लेकिन साउथ में है। कैंसर जो है वो नॉर्थ में है। फिर साउथ में जो 66 एंड हाफ डिग्री साउथ पे है वो उसको क्या बोलते हैं? अंटार्कटिक सर्कल। नॉर्थ वाले को क्या बोलते हैं? अम, आर्कटिक सर्कल बोलते हैं। और जोन वाइज आप लोगों को देख, देखना है कि किसको कौन सा जोन बोलते हैं। टॉरिड जोन किसको बोलते हैं? जो एरिया मैक्सिमम हीट रिसीव करती है, ठीक है। टेम्परेट जोन अभी जस्ट मैंने बताया कि यहाँ पे जो सन है, the mid day sun never shines overhead. Mid day sun कभी भी ओवरहेड शाइन नहीं करती है, ठीक है। तो the angle of sun rays goes on decreasing towards the pole, pole की तरफ कम हो, कम हो जाता है। As such, the areas bounded by the Tropic of Cancer and Arctic Circle in the northern hemisphere and the Tropic of Capricorn and the Antarctic Circle in the southern hemisphere have moderate temperatures. इसलिए यहाँ का टेम्परेचर मॉडरेट होता है। Uh, these are therefore called temperate zones. इसको क्या बोलते हैं? टेम्परेट जोन बोलते हैं। अब आगे देखते हैं, एरियाज लाइंग बिटवीन द, वही आर्कटिक सर्कल से लेकर के पोल, नॉर्थ पोल तक और अंटार्कटिक सर्कल से लेकर के सदर्न पोल तक क्या कहलाता है? उस एरिया को फ्रिजिड जोन। क्यों? क्योंकि सन का जो रे है वो बिल्कुल स्लैंटिंग होता है वहाँ पे। यहाँ पे देखिए, its rays are always slanting and provide less heat, बहुत कम हीट प्रोवाइड करता है, इसीलिए उसको क्या बोलते हैं? Frigid zone. क्लियर? अब आते हैं longitude में। latitude तो हो गया, अब देखते हैं longitude किसे कहते हैं। ये नॉर्थ पोल से लेकर के साउथ पोल तक अगर एक लाइन खींच दें हम लोग, ये जो लाइन है सारा, इसको मेरिडियन बोला जाता है, ठीक है, मेरिडियन ऑफ longitudes. कह रहा है to fix the position of a place it is necessary to know something more than the latitude. केवल latitude से काम नहीं चलेगा। You can see for example that Tonga islands in the Pacific Ocean, कह रहा है पैसिफिक ओशियन में टोंगा आइलैंड है और मॉरिशस आइलैंड कहाँ है? इंडियन ओशियन में है। दोनों का दोनों जो है वो सिचुएटेड है एक ही latitude पे, मतलब 20 डिग्री साउथ latitude पे दोनों सिचुएटेड है, टोंगा भी और मॉरिशस भी। लेकिन क्या दोनों एक जगह पे है? नहीं है। तो फिर कैसे एग्जैक्ट प्लेस बताया जाए कि दोनों को अलग-अलग हम लोग कह सकते हैं? अगर 20 डिग्री साउथ अगर आप बोलते हो केवल तो, तो नहीं समझ में आएगा कि कौन किस जगह के बारे में बोला जा रहा है। तो यानी कि कुछ और भी है एड्रेस में जो कि ज़रूरी है लोकेट करने के लिए किसी भी जगह को। तो कह रहा है now in order to locate them We must find out how far east और वेस्ट these place, यानी कि ईस्ट और वेस्ट का भी नॉलेज होना चाहिए कि कौन सा प्लेस ईस्ट में है और कौन सा वेस्ट में है, ठीक है। These line of reference are called the meridians of longitude. तो ये जो लाइन है ऊपर से नीचे तक, इसको बोलते हैं मेरिडियंस ऑफ longitude. अभी जस्ट मैंने बताया आप लोगों को। And the distance between them are measured in degrees of longitude. उसको हम लोग डिग्रीज में latitude को भी कर रहे थे, मेजर कर रहे थे, इसको भी हम लोग डिग्री में ही मेजर करते हैं। Each degree is further divided into minutes. Degree को फर्दर मिनट्स में डिवाइड करते हैं, मिनट्स को सेकेंड में, पता ही है आप लोगों को। They are semi circles and the distance between them decreases steadily poleward. जैसे कि मान लीजिए कि ये अर्थ है और ये longitude, छोड़िए यहाँ पे ये देखिए ये अर्थ है, ठीक है, और ये आप देखोगे कि ये सारा क्या है, longitude है। लेकिन पोल की तरफ आप देखो, जैसे जैसे सारा लाइन पोल की तरफ जा रहा है, हर एक लाइन के बीच का डिस्टेंस जो है वो कम होता जा रहा है। क्लियर? तो वही यहाँ पे कह रहा है कि, अ, distance each, uh, sorry them decreases steadily poleward. Pole की तरफ जाता है तो सारे मेरिडियंस के बीच का जो डिस्टेंस है वो कम होते जाता है और फाइनली पोल के पास जा करके डिस्टेंस जीरो हो जाता है, मतलब एक पॉइंट पे सारा मिल जाता है। सपोज ये अर्थ है, इस पॉइंट से ही सारा लाइन इमर्ज हुआ है, मतलब पोल पे जो है सारे एक पॉइंट से शुरू हुए हैं, मतलब यहाँ पे जाकर के सबके बीच का डिस्टेंस क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। Unlike parallels of latitude, all meridians are of equal length. ठीक है, अब देखिए latitude जो है, पैरेलल्स ऑफ latitude वो इक्वल लेंथ का नहीं था, सबसे ज़्यादा लेंथ जो है इक्वेटर का है। उसके बाद पोल की तरफ हम लोग साउथ की तरफ मूव करें चाहे नॉर्थ की तरफ मूव करें तो लेंथ जो है वो कम होता जाता है। Clear? In the same way ये जो आपका, अ, मेरिडियंस है, लेकिन मेरिडियंस के बारे में क्या कहा जा रहा है कि सारे कोई मतलब सारा मेरिडियंस जो इक्वल लेंथ का होता है। And thus it was difficult to number the meridians. Meridians का नंबर देना डिफिकल्ट है। Hence all countries decided that the count should begin from the meridian which pass through Greenwich. तो सारे कंट्री ने मिल करके डिसाइड किया कि हम लोग कुछ तो एक शुरुआत मानेंगे कि यहाँ से शुरू हुआ है, तब तो जाकर के मेजर करेंगे। जैसे कि इक्वेटर है तो इक्वेटर के ऊपर वाला नॉर्थ हो गया, उसके नीचे जाएंगे तो साउथ है, तो in the same way longitude में भी तो कुछ होना चाहिए। तो सारे कंट्री ने मिल करके डिसाइड किया कि जो मेरिडियन ग्रीनविच एक जगह है, वहां से जो मेरिडियन पास कर रहा है, जहां पे ब्रिटिश रॉयल ऑब्जर्वेटरी है, उस मेरिडियन को हम लोग क्या मानेंगे, prime meridian. Prime meridian means main meridian, और इसका वैल्यू जो है वो जीरो डिग्री longitude है। जैसे कि latitude में इक्वेटर का क्या था, measurement zero degree. तो in the same way prime meridian का क्या है, zero degree longitude, and from it we count 180 degree eastward. मतलब इस जीरो डिग्री से ईस्ट की तरफ जाएँ तो 180 डिग्री तक और वेस्ट की तरफ जाएँ तो 180 डिग्री तक है। क्लियर? और इस तरह से जो ईस्ट वाला साइड जो है वो ईस्टर्न हेमिस्फीयर कहलाएगा और वेस्ट वाला साइड जो है वेस्टर्न हेमिस्फीयर कहलाएगा। Therefore the longitude of a place is followed by the letter E और डब्ल्यू। मतलब कि इसका भी longitude ई और डब्ल्यू से हम लोग, मतलब जो वेस्ट साइड होगा उसको डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करेंगे, जो ईस्ट साइड होगा उसको ईस्ट से रिप्रेजेंट करेंगे। इट इज हाउएवर इंटरेस्टिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बोल रहा है it is however interesting to note that 180 degree east and 180 degree west meridian are on the same line. Obviously ये 0 डिग्री मेरिडियन है, इससे 180 डिग्री पीछे जाते हैं किधर, वेस्ट की तरफ, और इधर से 180 डिग्री ईस्ट की तरफ, तो एक ही लाइन पे फॉल करेगा। तो इसीलिए 180 डिग्री ईस्ट और 180 डिग्री वेस्ट मेरिडियन जो एक ही लाइन पे होता है। क्लियर? मतलब ये हुआ कि ये अर्थ का मान लीजिए एक हाफ पार्ट है और ये जो है वो दूसरा हाफ पार्ट है। ये तो 0 डिग्री है, यहाँ से पीछे जाएँगे 180 डिग्री, मतलब एक पूरा, ये तो आप समझते होंगे ना कि एक लाइन है, यहाँ से ये चीज़ क्या हुआ 180 डिग्री, तो यहाँ से हम लोग पूरा पीछे जाएँगे तो 180 डिग्री है वेस्ट, और इन द सेम वे इधर से पीछे जाएँगे तो 180 डिग्री ईस्ट हो गया। तो ऑब्वियसली 180 degree east and 180 degree west meridian जो वो एक ही लाइन पे लाई करेगा। क्लियर? अब कह रहा है कि now look at the grid, grid of parallels of latitude and meridians of longitude on the globe. अब बड़ा इसको ध्यान से देखिए, फिगर 2.6 में इसी को ग्रिड बोलते हैं। ग्रिड क्या है? पैरेलल्स ऑफ latitude और मेरिडियंस ऑफ longitude को ग्रिड बोलते हैं। You can locate any point on the globe very easily. अब कोई भी पॉइंट है तो उसको आप longitude और latitude के हेल्प से बता सकते हैं कि कौन सा प्लेस नॉर्थ में है कि ईस्ट में है या फिर वो वेस्ट में है कि साउथ में है, अब सारा कुछ पता चल जाएगा। क्लियर? कह रहा है for example Dhubri in Assam is situated at 26 degree north latitude and 90 degree east latitude, longitude sorry. तो समझ में आया कि धुबड़ी जो है वो 26 डिग्री नॉर्थ latitude पे है और 90 डिग्री ईस्ट longitude पे है। ठीक है, find out the point where this two lines cut. अब इस दोनों लाइन को हम लोग सर्च करेंगे, कहीं ना कहीं latitude इस तरह से होगा, longitude इस तरह से कट कर रहा होगा। तो जहाँ पे ये 90 डिग्री ईस्ट longitude है और 26 डिग्री नॉर्थ latitude कट कर रहा है, तो वहीं पे क्या हो जाएगा, धुबड़ी इन असम, मतलब धुबड़ी वहीं पे होगा। क्लियर?
अब इसको सिंपल शब्द में समझने के लिए देखिए यहाँ पे एक डायग्राम दिया हुआ है, फिगर, इसको ध्यान से देखिए आप लोग। कह रहा है कि ये देखिए लाइन है, पैरेलल लाइंस ड्रॉ किया हुआ है, जो वर्टिकल लाइन है ये वन टू थ्री फोर है, हॉरिजॉन्टल वाला ए बी सी डी से रिप्रेजेंट किया गया है। अब ये जो पॉइंट है ए, स्मॉल ए, इसका कोई एड्रेस पूछेगा तो आप क्या बोलिएगा? हाँ, और एक और चीज़ में मान लेना है कि ये वर्टिकल लाइन रिप्रेजेंट कर रहा है ईस्ट longitude को और हॉरिजॉन्टल लाइन रिप्रेजेंट कर रहा है नॉर्थ latitude को। अब बताइए कि आप इसको कैसे रिप्रेजेंट कीजिएगा। तो ए का एड्रेस क्या हो जाएगा? ए का जो एड्रेस है वो क्या हो जाएगा? ए का एड्रेस हो जाएगा बी डिग्री एन, क्योंकि बी जो है वो क्या है, latitude है। बी डिग्री एन क्यों? क्योंकि नॉर्थ है, और वन डिग्री साउथ, क्योंकि ये वर्टिकल लाइन साउथ को रिप्रेजेंट कर रहा है और वन पे है ये ए जो है, तो वन डिग्री साउथ। तो सेम वे वैसे ही अर्थ में भी है। क्लियर? बाकी आप बी सी डी ई का लोकेशन खुद से फाइंड आउट करके एक बार देख लीजिए, प्रैक्टिस कर लीजिए। ये यहाँ पे एक डायग्राम है, इसमें इस, इसमें आप ध्यान से देखिएगा, ये जो ग्री-, ये ग्रीनविच है, ये जो लाइन है, जो ब्रेकेज है यहाँ पे ऐसे ऐसे है, ब्रेक में है, ये ग्रीनविच है, this is Greenwich. Clear? Greenwich से हम लोग ईस्ट की तरफ जब मूव करेंगे तो आप देखिएगा कि सारे नंबर्स में प्लस प्लस का साइन है, और वेस्ट की तरफ आप देखिए सब में माइनस माइनस का साइन है। ऐसा क्यों है? क्योंकि हम लोग आगे देखेंगे ईस्ट की तरफ बढ़ने से टाइम जो है वो बढ़ता है, मतलब ग्रीनविच से आगे जाने पे, मतलब ईस्ट की तरफ जाने पे टाइम प्लस में होगा, और इधर जाएँगे तो यहाँ पे टाइम जो है वो घटेगा, कम होता जाएगा। क्लियर? अब देखते हैं आगे, ये क्लियर हो गया। Longitude एंड टाइम कह रहा है the best means of measuring time is by movement of the earth. Earth के मूवमेंट से ही हम लोग को मेनली पता चलता है टाइम के बारे में। The sun regularly rises and sets every day and naturally it is the best time keeper throughout the world. Local time can be recommend. हाँ, हम लोग बोल रहे हैं कि कैसे टाइम का पता करते हैं, सन से, किस टाइम में सन किधर जाता है उससे हम लोग को टाइम का पता चलता है। When the prime meridian of Greenwich has the sun at the highest point in the sky, all the places along this meridian will have midday or noon. पूरा कि प्राइम मेरिडियन जो है ग्रीनविच का, उसमें सन जो है स्काई में हाईएस्ट पॉइंट पे होता है, तो उस टाइम अगर सन वहाँ पे है तो सारे प्लेस पे वो क्या माना जाएगा कि वो मिड डे है, मतलब नून है, मतलब बारह बज रहा है। एज द अर्थ, अब अगर अर्थ रोटेट करता है फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, मतलब west to east earth rotate कर रहा है, those places east of Greenwich, जो ग्रीनविच में ईस्ट की तरफ है, will be ahead of Greenwich. क्यों? क्योंकि मान लीजिए अर्थ है, ये ग्रीनविच है, वेस्ट से ईस्ट मूव कर रहा है अर्थ, मतलब ये अर्थ इधर की तरफ जा रहा है और ये वाला पोर्शन आगे आएगा। तो ऑब्वियसली जो ग्रीनविच से इधर का जो भी एरिया है, जो भी जगह है, लोकेशन है जो भी, तो उसका टाइम क्या होगा, अहेड होगा ग्रीनविच से, मतलब ज़्यादा होगा। और ये पीछे जा रहा है, ठीक है, ये पीछे मूव कर रहा है, तो यानी कि यहाँ का टाइम जो है वो कम हो जाएगा। क्लियर? तो वही कह रहा है कि those places east of Greenwich will be ahead of Greenwich time and those to the west will be behind it. ठीक है, the rate of difference can be calculated as follow. Rate of difference को हम लोग इस तरह से कैलकुलेट करते हैं। अर्थ जो है देखिए 360 डिग्री रोटेट करता है 24 आवर्स में। ये तो हम लोग को पता ही है कि अर्थ का रोटेशन टाइम कितना है, 24 घंटा, और 24 आवर्स में अर्थ जो 360 डिग्री एंगल मूव कर लेता है। तो अगर 24 आवर्स में वो 360 डिग्री एंगल मूव करता है तो आगे तो हम लोग पता कर सकते हैं कितना डिग्री में कितना मूव करेगा। ठीक है, तो वही कह रहा है which means 15 degree an hour. 24 hour में अगर 360 डिग्री मूव कर रहा है तो ये सिंपल मैथ्स है। 24 आवर में अगर 360 डिग्री मूव करता है तो एक घंटे में कितना मूव करेगा, 360 बाई 24 कितना होता है, 15 डिग्री, सॉरी, ठीक है, कितना हो जाएगा एक घंटे में 15 डिग्री, 15 डिग्री एन आवर और 1 डिग्री इन 4 मिनट्स। यानी कि ये कैलकुलेशन हम लोग देख लेते हैं। थ्री सिक्सटी, अ, ट्वेंटी फोर आवर्स में 360 डिग्री होगा तो एक घंटे में कितना होगा, 360 बाई 24। ठीक है, इसको डिवाइड करते हैं, मान लीजिए फोर नाइन जो थर्टी सिक्स जीरो फोर सिक्स जा सिक्स फिफ्टीन, मतलब एक घंटे में 15 डिग्री मूव करेगा। ठीक है, मतलब 15 डिग्री मूव करने में एक घंटा टाइम लगेगा। अब आगे कह रहा है कि इसका क्या मतलब हुआ, इसका ये मतलब हुआ which means 15 degree an hour और 1 डिग्री इन 4 मिनट्स। ये कैसे फाइंड आउट कर पाए हम लोग, तो ये देखिए 15 डिग्री में, सॉरी सॉरी 60 मिनट्स, 15 डिग्री 60 मिनट्स में 15 डिग्री, यानी एक मिनट में कितना होगा, या फिर इसको हम लोग उल्टा साइड से करें तो 15 डिग्री मूव करने में 60 मिनट लेता है, 60 मिनट मानी यानी एक घंटा, तो एक डिग्री मूव करने में 16 by fifteen, fifteen is to four, fifteen four is, uh, four are कितना हो जाएगा 60, यानी कि 4 मिनट। मतलब समझ में आया कि एक डिग्री मूव करने पे 4 मिनट लगेगा। क्लियर?
अब देखिए, दस when it is twelve noon at Greenwich, अगर ग्रीनविच पे बारह बज रहा है, the time at fifteen degree east of Greenwich, तो पंद्रह डिग्री ईस्ट अगर ग्रीनविच में जाते हैं तो कितना हो जाएगा, हम लोग सिंपली फिफ्टीन को फोर से इंटू मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, फिफ्टीन इंटू फोर, क्योंकि हम लोग अभी जस्ट देखे क्या कि एक डिग्री में, एक डिग्री का मतलब टाइम में कितना हो जाएगा, चार मिनट, एक डिग्री में चार मिनट होता है, और ग्रीनविच पे अगर बारह बज रहा है तो उसे पंद्रह डिग्री ईस्ट की तरफ जाना है तो कितना टाइम होगा, तो पंद्रह डिग्री को मिनट से फोर, यानी एक डिग्री में चार मिनट, तो पंद्रह डिग्री में पंद्रह इंटू चार कितना हो जाएगा, फिफ्टीन फोर जा कितना हो जाएगा, एक मिनट, फिफ्टीन फोर जा कितना हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा, सिक्सटी मिनट, पेन, सिक्सटी मिनट्स हो जाएगा, सिक्सटी मिनट्स यानी कि एक घंटा, ठीक है, यानी कि बारह बज रहा है ग्रीनविच पे तो एक घंटा आगे हो जाएगा फिफ्टीन डिग्री में, यानी कि एक बज रहे होंगे। Clear, one P M. But at fifteen degree west, लेकिन आप फिफ्टीन डिग्री वेस्ट में चल जाइएगा तो टाइम तो वही वन आवर ही आएगा, लेकिन वो बिहाइंड होगा, मतलब बारह बजे से पहले एक घंटा, यानी कि ग्यारह बजेगा। Clear. Similarly at one eighty degree it will be midnight. अब वन एट्टी डिग्री में जाएँगे तो भी बारह ही बजेगा, लेकिन वो मिडनाइट होगा क्योंकि ग्रीनविच पे मिड डे है। क्लियर। अब बोल रहा है at any place a watch can be adjusted to read twelve o'clock when the sun is at highest point in the sky when it is midday the time shown by such a watch will give the local time. ठीक है, तो इस तरह से टाइम जो है इसी बेसिस पे हम लोग को टाइम बताता है। अब आते हैं स्टैंडर्ड टाइम में। अब देखिए कह रहा है कि एक पर्टिकुलर प्लेस, एक कंट्री बहुत बड़ा होता है और सब में latitude longitude अलग है, टाइम भी सबका अलग होगा, तो उसके हिसाब से सारे का टाइम कैलकुलेट करना जो है पॉसिबल नहीं है। इसीलिए हम लोग एक स्टैंडर्ड टाइम ये करके रखते हैं ताकि उसके बेसिस पे पता कर सके कि उस कंट्री में अभी कितना बज रहा है, क्या टाइमिंग है, और उसी को कहते हैं स्टैंडर्ड टाइम। क्लियर। क्योंकि देखिए यहाँ पे अगर आप गुजरात में द्वारका में जाएँगे और असम का डिब्रूगढ़, दोनों के बीच में एक घंटा पैंतालीस मिनट का डिफरेंस है। ठीक है, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक टाइमिंग में एक घंटा पैंतालीस मिनट का डिफरेंस है। इसीलिए एक longitude जो कि eighty two and half degree east पे आता है, इसको हम लोग मान, मानते हैं स्टैंडर्ड मेरिडियन, मतलब इंडिया का स्टैंडर्ड मेरिडियन यही है। The local time at this meridian is taken as the standard time for whole country. मतलब इस पर्टिकुलर longitude पे जो टाइम हो रहा है उसको पूरे कंट्री में माना जाता है, उसी को, उसी के बेसिस पे हम लोग टाइम कैलकुलेट करते हैं। It is known as Indian standard time. Clear. अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि कबीर जो है, Kabir lives in a small town near Bhopal. He tells his friend Alok that they will not be able to sleep tonight. A day and night cricket match between India and England had started. हाँ देखिए, लंदन में दो बज रहा था तो इंडिया में वो मैच कितने बजे स्टार्ट होगा? तो लंदन में टू पी एम हो रहा है, मतलब लंदन में टू पी एम में स्टार्ट हुआ है। तो लंदन कहाँ है? ग्रीनविच के पहले। तो दिस मीन्स दैट कि इंडिया में match would begin at seven thirty P M, क्योंकि ग्रीनविच से अगर आप eighty two and half degree east को अगर आप कैलकुलेट करोगे आवर्स में, आप लो-, अब, अब तो आप लोग आराम से कैलकुलेट कर सकते हो और करके देखिएगा अभी, क्योंकि ये मेजरमेंट मिल चुका है कि एक डिग्री में कितना होता है, चार मिनट होता है। तो उस हिसाब से eighty two degree and half minute जो है, sorry eighty two degree and half जो है उसमें कितना मिनट है, ये आप लोगों का होमवर्क है। तो जो आप कैलकुलेट कीजिएगा तो आप देखिएगा पाँच घंटा तीस मिनट आता है कैलकुलेट करके, ठीक है। तो अगर टू पी एम लंदन में स्टार्ट हुआ है वो मैच, तो इंडिया में साढ़े पाँच घंटा अगर आगे कर दे तो कितना हो जाएगा, साढ़े सात घंटा। क्लियर है? तो वही चीज़ है, ये आप लोगों का होमवर्क है, eighty two degree and half minute को कैलकुलेट करना है आवर्स में। क्लियर? तो आई थिंक अब ये सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। हाँ, एक और इंपॉर्टेंट चीज़, तो क्वेश्चन आप लोग पूछ सकते हैं कि तो फिर इतना बड़ा बड़ा कंट्री है, रसिया तो बहुत बड़ा, काफ़ी बिग कंट्री है, फिर आपका यूएसए चल जाइए वो भी काफ़ी बिग है, तो फिर यहाँ पे क्या एक ही टाइम से काम चल जाता है? नहीं चलता है। रसिया में स्टैंडर्ड टाइम बहुत सारे हैं, इलेवन स्टैंडर्ड टाइम है टोटल, ठीक है। In the same way India में भी बहुत पहले बात हुआ था, ऐसी चर्चाएँ हुई थी कि यहाँ पे भी स्टैंडर्ड टाइम एटलीस्ट दो कर दिया जाए, क्योंकि ईस्टर्न साइड का टाइम कंप्लीट अलग हो जाता है, वेस्ट का टाइम जो है वो कंप्लीट अलग हो जाता है। एक टाइम में जहाँ सन जो है वो सेट भी नहीं होता है सात, साढ़े सात, आठ बजे तक, वही नॉर्थ ईस्ट चल जाइए तो फिर बहुत जगह पे छः बजे, पाँच बजे ही अंधेरा हो जाता है, मतलब सन जो है वो सेट हो जाता है। तो फिर ऐसे में टाइम का बहुत इशू हो रहा था, ठीक है। बहुत लोग ऐसे हैं जिनका ऑफिस आवर मान लीजिए टेन टू फाइव है, तो पाँच बजे ही रात हो गया नॉर्थ ईस्ट में। और वही आप इस साइड आइएगा वेस्ट साइड, तो पाँच बजे कुछ भी नहीं है, पाँच बजे एकदम लाइट रहता है। तो ये सब के बेसिस पे डिसाइड हुआ था कि टाइम जो है वो चेंज कर दिया जाए, बट ऐसा अभी तक हो नहीं पाया है, ठीक है। लेकिन बड़े-बड़े कंट्रीज़ में ऐसा है कि बहुत सारे स्टैंडर्ड टाइम्स हैं। क्लियर? तो ये आज का चैप्टर है, इसको प्लीज़ आप लोग अच्छे से रिवाइज़ कीजिए, पढ़िए, नोट मेकिंग भी कर लीजिएगा। और हाँ, ये एमसीक्यू है और इधर फिल इन द ब्लैंक्स, इसको करना है आप लोगों को, इसको पूरा करने का कोशिश कीजिएगा। काफ़ी इजी है ये चैप्टर पढ़ने के बाद, और ये चैप्टर आज का काफ़ी इंपॉर्टेंट था, Geography का एकदम बेस जिसको कहते हैं ना अर्थ का। अगर ये चैप्टर को आप स्किप कर दीजिएगा तो आगे temperate zone, frigid zone, torrid zone किसको बोला जा रहा है समझ ही में नहीं आएगा। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कितने डिग्री पे है, इक्वेटर कितने डिग्री पे है, कुछ समझ में नहीं आता है। इसलिए काफ़ी बेसिक और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक था, ध्यान से एक बार आप वीडियो ज़रूर अच्छे से देखिए। और लास्ट में एक इंपॉर्टेंट, अ, इन्फॉर्मेशन आप लोगों को ये देना है कि ये तो अभी NCERT का सीरीज़ चल रहा है। अगर आप लोग, अ, सिविल सर्विसेज का प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे PGT का और, अ, किन्हीं का भी अगर Geography ऑप्शनल है तो उसके लिए नीचे लिंक में मतलब डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। Geography ऑप्शनल के लिए एक अलग सा चैनल है जिसमें Geography काफ़ी अच्छे से पढ़ाया जा रहा है। मान लीजिए जिनका BPSC है तो वो पूरा फॉलो कर सकते हैं शुरू से, टॉपिक वाइज सारा, सारे चैप्टर्स, सारे टॉपिक्स को कवर करवाए जा रहे हैं। इसीलिए आप एक बार ज़रूर उस लिंक पर जाइए और देखिए और अपने दोस्तों को भी बताइए ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कर सकें, लोगों तक पहुँचे, जिनको ज़रूरत है वहाँ तक पहुँच सके। तो ठीक है, तो आज का हम लोग, अ, यहीं पे एंड करते हैं इसी के साथ। Thank you, thank you very much.